इसमें आपको गिवन है integration dx अपॉन में e to the power x minus one, ये आपको गिवन है। तो मैं क्या करूंगा भाई, देखो यहां से इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं one upon e to the power x minus one और dx। अब मैं क्या करूंगा, इसके नोमिनेटर और डिनोमिनेटर को e to the power x से डिवाइड करूंगा। ध्यान देना, ये क्वेश्चन दिया हुआ आपको, इसके नोमिनेटर को भी मैं e to the power x से डिवाइड कर रहा हूं और डिनोमिनेटर को भी मैं e to the power x से डिवाइड कर रहा हूं। तो डिवाइड करने के बाद में क्या प्रोसीजर आएगा, e to the power minus x dx, ये इससे डिवाइड होगा तो e to the power x upon e to the power x minus one upon e to the power x। इसको आप सोल्व करोगे यहां से आगे अब तो क्या आएगा, ध्यान देना dear student, e to the power minus x dx upon में one minus e to the power minus x, ये concept आ गया। अब क्या करोगे, यहां इसको नीचे वाले पोर्शन को मानना है, लेट यहां से इस नीचे वाले पूरे पोर्शन को मान लेना आप टी, तो one minus e to the power minus x is equal to t, on differentiations करोगे इसका तो zero minus e to the power minus x का differentiation e to the power minus x, फिर माइनस एक्स का माइनस वन, और फिर ये आ जाएगा आपके पास d x is equal to d t आएगा। D x is equal to क्या आएगा, ये डी टी आने के बाद में आप इसे सोल्व करोगे आगे तो ये minus minus plus e to the power minus x d x is equal to d t, ये आपको पुट कर देना है। तो पुट करोगे तो क्या आएगा आपके पास, now integration is equal to d t upon में टी। इसका आपको ना तो पार्शियल फ्रैक्शन करना है ना कुछ और करना है, डायरेक्ट ये स्टैंडर्ड फॉर्मूले में कन्वर्ट हो गया, log mod t plus c, और टी का मान रख देना लास्ट में इसमें log mod one minus e to the power minus x plus t, ये इसका integration आ जाएगा। नोट कर लीजिए ये।
इसमें आपके पास integration क्या दिया हुआ भाई, one upon x to the power four minus one और डी एक्स। अगर इसके मल्टीप्लाई में एक्स होता तो हम क्या करते, एक्स की क्यूब से ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे मल्टीप्लाई कर, कर लेते, लेकिन यहां ऐसा कुछ है नहीं, तो आप इसको इस टाइप से शो करना। इसको आप ऐसे शो करोगे, dx अपॉन में x square to the whole square minus one to the whole square. Factor करोगे इसके क्या आएगा भाई, dx अपॉन में x square minus one into x square plus one. किस concept से किया, a square minus b square is equal to a minus b into a plus b. इसके बाद में ध्यान देना, dx अपॉन में क्या आएगा, x minus one into x plus one, ठीक है। और इधर क्या आ गया हमारे पास, x square plus one. Partial fraction कर सकते हो इसका, क्या होगा बताओ, a upon x plus one, और इसका बताओ कर लोगे, हो जाएगा ना। ए और बी का वैल्यू कैसे निकालते हैं बताई दिया आपको। उसमें आप एक्स स्क्वायर के गुणांक की तुलना करोगे, एक्स के गुणांक की तुलना करना और इस टाइप से इसको करना आगे, नोट कर ले इसे, ट्राई करोगे तो सब कुछ हो जाएगा, बिना ट्राई किए थोड़ी होगा भैया आपके पास। और चौदहवां दिया हुआ है three x minus two d x upon three x minus one, two नहीं है ना, अपॉन में क्या एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, यही दिया हुआ है ना। ये दोनों क्वेश्चन देखो कैसे करोगे, ध्यान दो। पहले मैं इसका सॉल्यूशन बता देता हूं आपको। देखिए इसमें आप करना let integration is equal to x cube plus x plus one upon x square minus one d x. ऊपर वाले पोर्शन में आपको क्या करना है, एक्स से प्लस करना और माइनस करना है। नॉमिनेटर वाला पोर्शन है ना, एक्स क्यूब प्लस एक्स दिया हुआ आपको, माइनस एक्स और प्लस एक्स और प्लस वन, ये स्टेप इसमें करनी है। क्या करनी है, प्लस एक्स और माइनस एक्स कर देना।
भाई जो न्यूमिनेटर दिया हुआ है इसमें x प्लस कर देना और माइनस कर देना, कर दिया। फिर आप इसको लिखेंगे ऐसे x क्यूब, हाँ भाई ये माइनस का x तो इसके साथ में रखोगे, फिर प्लस वन एक्स और वन एक्स कितना आएगा, टू एक्स प्लस वन, और ये डी एक्स अपॉन में क्या रहेगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन। कोई दिक्कत बोलो यहां तक? इसके बाद में आप आगे वाले टर्म में चलोगे, दोनों को अलग अलग कर लो भाई, x cube minus x upon x square minus one d x, फिर plus two x plus one d x upon में एक्स स्क्वायर माइनस वन लिख दिया भाई। ऊपर वाले पोर्शन में एक्स कॉमन ले लीजिए, क्या बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, नीचे x square minus one d x plus, इसको आप अलग अलग कर लो, एक बार लिख दो two x d x upon x square minus one, एक बार लिख दीजिए d x upon x square minus one. ये तो कैंसिल हो गया भाई पोर्शन, इसमें आपको वियोजित नहीं करना पड़ेगा, पार्शियल फ्रैक्शन में मतलब आंशिक भिन्नों में वियोजित नहीं करना पड़ेगा। एक्स डी एक्स प्लस ये टू बाहर नहीं लेना, two x d x upon x square minus one plus d x upon x square minus one. अब सोल्व कर लो इसको, इसका integration क्या आएगा, x square by two plus ये हो जाएगा log mod x square minus one का। इसको जब आप टी मान के करोगे ना तो ऊपर वाला पोर्शन आएगा डी टी अपॉन टी आ जाएगा, तो ये आएगा उसका integration. फिर प्लस इसमें वन का स्क्वायर कर देना, तो ये किसका integration होता है बताओ, integration of some particular function करवाया था, one upon x square minus a square, one upon two a into log mod x minus one upon x plus one. ठीक है, इसको सोल्व कर लीजिए, क्या आएगा x square by two plus log mod x square minus one plus one by two log mod x minus one upon x plus one और प्लस सी। ठीक है, ये इसका सॉल्यूशन आ जाएगा integration का।
ये इस टाइप से करना आपको है। Two plus log mod x minus one into x plus one plus one by two log, इसको लिख दीजिए एम माइनस एन वाले फॉर्मूले से, ये तो एम इंटू एन वाले से हो जाएगा और ये एम अपॉन एन से, one by two log mod x minus one plus minus one by two log mod x plus one और प्लस सी। इसको ऐसे लिख दोगे आप, सोल्व करोगे x square by two plus log mod x minus one plus log mod x plus one, इस साइड में प्लस का one by two log mod x minus one minus one by two log mod x plus one और प्लस सी। अब देखो x माइनस वन वाले फैक्टर कौन कौन से देखो, देखें एक तो ये रहा और एक ये रहा और प्लस वाले दो हैं आपके पास ये रहे, तो इन दोनों को साथ लिख दें आप, इन दोनों क्या लिखोगे, साथ जोड़ दें। तो बताओ भाई वन बाई टू और वन बाई टू कितना हो गया भाई, वन और वन बाई टू ऐड करेंगे अपन तो हमारे पास क्या आ जाएगा भाई, आप log x minus one बाहर ले लेना, one plus one by two तो कितना आएगा log mod x minus one, फिर प्लस का एक ये रहा और एक ये रहा, एक माइनस एक बाई टू, एक बाई टू और log mod x plus one और प्लस सी। ये आंसर आ रहा आपका। लॉग के रूल अप्लाई करो आप यहाँ, लॉग के जो रूल है वो देखो कौन कौन से होते हैं। लॉग के रूल आप लगा दो यहाँ पर, log m upon n, log m minus log n और log m into N बराबर log m plus log n। ये रूल अप्लाई करो आप यहाँ पर, ठीक है ना, कर लीजिए। Minus one d x upon में क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, ये दिया हुआ है ना। तो इसका सॉल्यूशन करने के लिए देखो जुगाड़ टेक्निक आपको यूज करनी है। मान लो कई स्टूडेंटों की प्रॉब्लम होती है कि साहब रेशनल फ्रैक्शन को पार्शियल फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करें, तो जुगाड़ टेक्निक का भी यूज कर सकते हो इसमें। तो ध्यान दो क्या होगा, देखो ऊपर आपके पास थ्री माइनस वन दिया हुआ है, नीचे एक्स प्लस टू दिया हुआ है, तो हम ऐसा फैक्टर ऊपर बनाएंगे एक्स प्लस टू, तो वो बनाने के लिए आप क्या करोगे, थ्री एक्स माइनस वन था, प्लस सिक्स कर दो और माइनस सिक्स कर देना इसमें, और ये होगा एक्स प्लस टू का, भाई प्लस छह और माइनस छह करेंगे, क्यों? क्योंकि तीन और छह में से आप कॉमन लोगे तीन को तो एक्स प्लस टू ही तो बनेगा। अब आप यहां लिखिए थ्री एक्स प्लस सिक्स लिख दें और ये माइनस का सेवन लिख दें और ये हो गया डी एक्स अपॉन में एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। कर लिया यहां तक बोलो। अब इसका आप integration आसानी से कर सकते हो। क्या आएगा भाई, ध्यान दो रे, दोनों को अलग अलग करें, three x plus six d x upon में एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर माइनस का सेवन कॉन्स्टेंट बाहर रहेगा, डी एक्स अपॉन में एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। ऊपर वाले पोर्शन में आप यहां से तीन कॉमन ले लेना, x plus two d x upon में एक्स प्लस टू का whole square minus seven into d x. Second वाला integration आप ऐसे कैसे लिख देना, लिख दिया भाई यहां तक। अब भाई देखो कौन सा पोर्शन कैंसिल हो रहा है, इससे पोर्शन कैंसिल, क्या बच गया, थ्री कॉन्स्टेंट बाहर लो, डी एक्स अपॉन में नीचे क्या बना minus seven d x upon में क्या बना एक्स प्लस टू का। अब दोनों का आपने जुगाड़ लगा के इसका integration कर लिया। अब integration इनका आसानी से कर सकते हो। बताओ भाई पहले का three log mod x plus two minus seven into one upon x plus two minus में ये होता है ना, सोल्व कर लो इसको, three log mod x plus two minus minus plus का seven upon x plus two और प्लस का तीन। ये जुगाड़ टेक्निक से आंसर आ गया।